Good morning all of you. Good morning BSc BEd 1st Year and BSc 3rd Year medical and non medical students. आज हम एक न्यू टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम है ideal solution और non ideal solution. बात करें तो ideal solution hindi बोलते हैं इसको आदर्श विलयन, जो कि राउल्ट के नियम पर बेस्ड है, राउल्ट के law पर आधारित है। ideal को hindi में बोलते हैं आदर्श विलयन, और एक होता है non ideal solution. Non ideal solution जिसका नाम होता है अनादर्श विलयन। अब ये what is ideal solution या non ideal solution, इसका मतलब क्या है वो देखने जा रहे हैं आज। आज पार्ट 1st करेंगे ideal और non, non ideal solution का, क्योंकि इसमें भी 5 नंबर का 5 मार्क्स का क्वेश्चन आता होता है। एकदम एक एक चीज़ अपने पढ़ेंगे, इसके नोट्स भी देखेंगे hindi medium में और english medium में, दोनों बातें करेंगे। सबसे पहले अपने देखते हैं कि what is ideal solution, कि ideal solution क्या होता है। अगर उसके बारे में बात करें, according to Raoult what is ideal solution. According to Raoult, Raoult ने जो law दिया था उसके अकॉर्डिंग ideal solution क्या होते हैं। अगर मैं ideal solution को डिफाइन करूं तो ideal solution, ideal solution which obey, which obey Raoult law, जो राउल्ट law को ओबे करता है, राउल्ट law को ओबे करता है at all concentration and temperature exactly over the entire range of the concentration, जो राउल्ट law को ओबे करता है, ठीक है। आदर्श विलयन वे विलयन होते हैं जो राउल्ट के नियम की पालना करते हैं हर सांद्रता पर, हर तम-, तापमान पर और किसी भी परास पर, किसी भी सांद्रता की परास पर। अगर ये राउल्ट के नियम की पालना करते हैं तो आदर्श विलयन कहलाते हैं। तो पहली बात क्या बोली है आपने कि जो राउल्ट के नियम को, राउल्ट के law को ओबे करते हैं, उसकी पालना करते हैं, जो राउल्ट के नियम को फॉलो करते हैं, उसे ideal solution बोलते हैं। पहली बात। अगर हम दूसरी बात करें कि जब इन दोनों, मान लो मैंने एक यहाँ solution वो ले लिया, लिक्विड ले लिया, कोई भी लिक्विड 1 यहाँ ले लिया मैंने, लिक्विड 2 ले लिया, लिक्विड 2 ले लिया, और मैंने क्या किया, आफ्टर सम टाइम बाद एक बड़ा सारा कंटेनर लिया और दोनों को मैंने मिक्स कर दिया, मैंने मिक्स कर दिया। मैंने लिया मान लो 50 एम एल, ये लिया मैंने 50 एम एल, तो यहाँ वॉल्यूम क्या रहेगा बच्चों, कमेंट सेक्शन में बताओ। मैंने दो लिक्विड लिए, दो, एक सॉल्यूट है एक सॉल्वेंट है, दोनों के दोनों मैंने मिक्सअप कर दिए, तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख करके बताओ टोटल वॉल्यूम क्या आना चाहिए।
इफ टोटल वॉल्यूम solution का 100 एम एल आता है ना बच्चों, 100 एम एल आता है, इट मीन ये ideal solution है। अगर 50, 50 एम एल मिलाता हूँ और 100 से 100 ना आकर के 95 एम एल आता है solution का लिक्विड, इसका मतलब वो ideal solution नहीं है। तो आफ्टर मिक्सिंग, ड्यूरिंग मिक्सिंग, मिश्रित करने के दौरान अगर इसके वॉल्यूम में कोई चेंज नहीं आता, इसका मतलब आयतन में कोई परिवर्तन नहीं आता, तो वो आदर्श विलयन है। अगर मैंने जितनी क्वांटिटी में यहाँ लिया, जितनी क्वांटिटी में यहाँ लिया, अगर मैं दोनों को स-, दोनों को समअप करूँ, दोनों को जोड़ करूँ और यहाँ इसमें मिक्सअप कर दूँ, तो जो लिक्विड जो आएगा, यहाँ पर जो वॉल्यूम आएगा वो सेम आना चाहिए दोनों का, दोनों को जो सम है वो आना चाहिए। अगर यहाँ मैंने 50 मिलाया, यहाँ 50 मिलाया तो इसका 100 आ जाएगा, यहाँ मैंने मिलाया 60, यहाँ मिलाया 40 तो यहाँ 100 आ जाएगा, है ना। तो वॉल्यूम में कोई चेंज नहीं आता after mixing, during mixing, mixing में कोई चेंज नहीं आता, इसका मतलब ये ideal solution है। ideal solution की डेफिनेशन ये बनती है बच्चों। ऐसा चेंज क्यों नहीं आता, इसका रीज़न तुम्हें बताता हूँ मैं, और चेंज आता है तो क्यों आता है, ऐसे कौन कौन से सॉल्यूशंस हैं जिसमें चेंज आता है। जैसे मान लो कि मैंने यहाँ पर एग्जांपल और लेता हूँ मैं तुम्हारे सामने कि मैंने क्या किया, मैंने एक लिक्विड लिया, यहाँ लिक्विड लिया, इसकी अमाउंट है 60 एम एल, इसकी है 40 एम एल। जैसे ही मैंने इसको बड़े सारे कंटेनर में मिक्सअप किया, बड़े सारे कंटेनर में जैसे ही मैंने इसको मिक्सअप किया तो वॉल्यूम हो गया 95 एम एल, मतलब वॉल्यूम में डिक्रीमेंट आ गया, वॉल्यूम में डिक्रीमेंट आ गया, इसका मतलब वॉल्यूम में चेंज आ गया। After mixing change in volume, volume में चेंज आ गया, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है ये ideal solution नहीं है। तो कोई ना कोई ऐसा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम किया है जिसके कारण इसका वॉल्यूम डिक्रीज हो गया, इसके आयतन में, आयतन में कमी आ गई। इसका मतलब कोई ना कोई तो ऐसा इन दोनों को मिलाने के बाद कोई ना कोई तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम काम किया है जो मॉलिक्यूल के बीच में लग रहा है। तो जो राउल्ट के नियम की पालना करते हैं उसको बोलते हैं ideal solution, जो राउल्ट के नियम की पालना नहीं करते उसको बोलते हैं non ideal solution. जो follow Raoult law it is known as ideal solution, doesn't follow Raoult law, जो राउल्ट को फॉलो नहीं करते हैं it is non ideal solution. ठीक है, अगर हम पहली स्टेटमेंट की बात कर ली हमने, हमने सेकंड स्टेटमेंट की बात भी कर ली। सेकंड स्टेटमेंट तुम एग्जाम में क्या लिख करके आओगे कि डेल्टा वी मिक्सिंग यानी during mixing change in volume क्या होता है फॉर ideal solution. मैं बात कर रहा हूँ ideal solution के लिए जीरो होता है। क्या होता है बच्चों? जीरो होता है। कोई भी आयतन में परिवर्तन, चेंज इन वॉल्यूम नहीं आता, वॉल्यूम में चेंज नहीं आता, चेंज इन वॉल्यूम जीरो, तो डेल्टा वी मिक्सिंग जीरो होगा।
एग्जाम्पल दे करके तुमने समझानी बात ये, जो चीज़ें मैं तुम्हें करवा रहा हूँ वैसे तुमने लिख के आना है। एग्जाम्पल दे करके ये दो तुमने डायग्राम बनाने हैं, दो कंटेनर के तुमने इस तरीके से डायग्राम बनाने हैं और इसके अंदर भरना है लिक्विड, इसके अंदर लिक्विड भरना है। ये सोल्यूट मान लो, एक को सॉल्वेंट मान लो, तो इस, इसको लिख दो सिक्सटी एम एल, इसको लिख दो forty M L. After mixing जो वैल्यू आएगी वो भी हंड्रेड एम एल रहेगी। तुमने इस तरीके से एग्जाम्पल दे करके समझाना है। sir ऐसा होता क्यों है, इसके रीजन में बात करते हैं, लेकिन तुमने ऐसे एग्जाम्पल लिख करके आना है। It is hundred M L, doesn't value change of volume, change in volume is zero, change in volume में वॉल्यूम में चेंज बिल्कुल भी नहीं आता sir, इसलिए ideal solution, यह एक आदर्श विलयन है sir, क्योंकि आयतन में परिवर्तन होता ही नहीं है। तो delta V is equal to zero. इसका रीज़न देखेंगे क्या ऐसा, ऐसा क्या होता है, इसका बच्चों इसका रीज़न देखेंगे अपने। अब अपनी बात करने जा रहे हैं कि जब मैं फिर एग्जांपल लेता हूँ, मैं मैंने दो ही वो लिक्विड ले लिए, मैंने इसको मिक्सअप कर दिया। मिक्सअप करने के बाद क्या होता है बच्चों, वो वॉल्यूम तो सेम रहा ही रहा है, वॉल्यूम तो सेम है ही इसका, इसका 40 मान लो, इसका 60 मान लो, अगर इसका सम करें तो वॉल्यूम तो टोटल चेंज नहीं हुआ। लेकिन जैसे ही मैं इसको मिक्सअप करता हूँ ना बच्चों, तो कोई हीट रिलीज नहीं होती, ना ही हीट एब्जॉर्ब होती। आपने ये बात सुनी होगी, जब कोई रिएक्शन करवाते हैं तो या तो हीट एब्जॉर्ब होती है या हीट क्या होती है, हीट एक्सक्रीट होती है, यानी हीट बाहर निकलती है, हीट उत्सर्जित होती है। ऐसा इसमें कुछ भी नहीं ना, ना तो ये एक्सोथर्मिक है, ना ये एंडोथर्मिक है, ना तो ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है, ना ऊष्माशोषी अभिक्रिया है। इसमें ऊष्मा में परिवर्तन बिल्कुल भी नहीं आता। इसमें after mixing, during mixing, mixing मिश्रित करने के बाद कोई भी परिवर्तन नहीं आता ऊष्मा में, क्योंकि ये ideal solution है। इसमें कोई रिएक्शन नहीं हो रही है, कोई फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम नहीं कर रहा है, कोई आकर्षण बल काम नहीं कर रहा है, कोई भी force of attraction between molecules after mixing, during mixing, mixing के दौरान कोई भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम नहीं करता। जैसे मॉलिक्यूल इसमें पड़े थे, जैसे मॉलिक्यूल इसमें पड़े थे, वैसे के वैसे मॉलिक्यूल इसमें पड़े हैं, आराम से पड़े हैं। कोई आपस में किसी भी प्रकार का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम नहीं कर रहा, आकर्षण बल काम नहीं कर रहा। तो आकर्षण बल जब काम ही नहीं करेगा, आपको ये बात पता है कि जब कोई दो मॉलिक्यूल्स के बीच में आकर्षण बल काम करता है तो क्या होता है, आपस में ये धीरे धीरे पास आते हैं तो एनर्जी रिलीज होती है। आपको पता नहीं कि वो हायर एनर्जी स्टेट से लोअर एनर्जी स्टेट में जाता है। जब कोई दो मॉलिक्यूल्स, दो परमाणु, दो एटम्स, टू एटम्स आपस में जब मिलते हैं, जब उनमें बॉन्ड की फॉर्मेशन होती है, तो वो हायर एनर्जी से लोअर एनर्जी की तरफ जाता है और लोअर एनर्जी वाला बन जाता है। ये प्रोडक्ट जो है ना इटसेल्फ लोअर एनर्जी का हो जाता है, इसीलिए ये स्टेबल होता है। chemistry में एक बात बोली जाती है कि जो लोअर एनर्जी का होगा वो मोस्ट स्टेबल होगा। इसका मतलब ये हीट को रिलीज करता है, ये हीट को रिलीज करता है after chemical reaction, during chemical reaction heat को रिलीज कर रहा है, हीट को रिलीज कर रहा है, खुद स्टेबल हो रहा है, इटसेल्फ एनर्जी लो हो रही है। इसका मतलब इनके बीच में स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बन रहा है, इसका मतलब आकर्षण बल स्ट्रॉन्ग है, इसका मतलब फोर्स ऑफ अट्रैक्शन स्ट्रॉन्ग है। जबकि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन स्ट्रॉन्ग होगा तब एनर्जी रिलीज होगी। जब repulsion force, repulsion force maximum होगा, ये एक दूसरे को रिपेल कर रहे हैं, रिपेल कर रहे हैं, तो ये खुद रिपेल कर रहे हैं तो खुद ये हायर एनर्जी स्टेट में आ जाएँगे, हायर एनर्जी स्टेट में आ जाएँगे। इसका मतलब इटसेल्फ ये हायर एनर्जी स्टेट में चले जाएँगे, यानी उच्च ऊर्जा स्तर में चले जाएँगे। तो इटसेल्फ ये क्या हो जाएगा, हायर एनर्जी स्टेट वाला हो जाएगा, जो कि मोस्टली, मोस्टली अनस्टेबल फॉर्म होती है। आपको ये बात पता है कि chemistry में बात बोली जाती है जो इटसेल्फ जो हायर एनर्जी स्टेट में होगा वो हाईली अनस्टेबल होगा, जो इटसेल्फ लो एनर्जी स्टेट में होगा वो हाईली स्टेबल होगा। लेकिन ऐसा वहाँ कुछ भी नहीं हो रहा ना। तो मैंने बोला ना कि कोई भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम ही नहीं कर रहा, कोई भी रिपल्शन फोर्स काम ही नहीं कर रहा, तो इसका मतलब ना तो हीट रिलीज हो रही है ना हीट एब्जॉर्ब हो रही है। तो डेल्टा एच मिक्सिंग, मिक्सिंग का मतलब होता है कि मिक्सिंग करने के बाद, यानी ड्यूरिंग मिक्सिंग इज जीरो, कोई भी चेंज नहीं आ रहा। इसको बॉक्स में बंद कर लो, ये पॉइंट बन गया हमारा, हमारा बन गया third point, delta H mixing zero. पहला पॉइंट क्या लिखा था हमने, it must obey Raoult law. Second point क्या लिखा था हमने, delta V mixing should be zero. तो इस तरीके से हमने बात करनी है। ये हमारा 3rd पॉइंट कंप्लीट हुआ। आप एग्जाम में कम से कम ये तीन बातें लिख करके आनी है। सबसे पहले बात क्या लिखोगे तुम, सबसे पहले बात लिखोगे, तुमने तीन पॉइंट लिख करके आने ही आने हैं बच्चों। सबसे पहले तुम बात लिखोगे it must, it must obey Raoult law. ये राउल्ट law को फॉलो करते हैं, राउल्ट law. सेकंड पॉइंट क्या लिख के आओगे, delta V mixing zero, delta H mixing zero. ये मेन तीन पॉइंट है, इस टॉपिक की जान है, ये आपने लिख करके आने हैं बच्चों। ओके, चलिए आगे मैं इसकी थोड़ी सी थ्योरी को पढ़ के बताऊंगा। उससे पहले एक बात बता दूं बच्चों आपको, एक जो फोर्थ पॉइंट अपने करने जा रहे हैं वो मैं तुम्हें समझाने जा रहा हूँ, वो देखते जाना। हम बात करेंगे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के बारे में। किसके बारे में बात करेंगे? फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के बारे में। आपको पता है कि इसके अंदर लिक्विड, एक लिक्विड भरा हुआ है, इसको मैं सोल्यूट मान लेता हूँ। इसके अंदर एक लिक्विड भरा हुआ है और इसके अंदर आफ्टर मिक्सिंग जब मैंने मिक्सअप किया तो ये लिक्विड इसके अंदर आ गया।
अब हुआ क्या, इसको मैं ए मान लेता हूँ, इसको मैं बी मान लेता हूँ। अब आपको पता है कि बहुत सारे ए के मॉलिक्यूल्स हैं, ए के बी, ए और ए के मॉलिक्यूल्स के बीच में कोई ना कोई फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम करेगा करेगा बच्चों। आपको पता है मॉलिक्यूल्स के बीच में कोई ना कोई फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम करता ही करता है। बी जो है, बी जिसको मैंने क्या बोला है, सोल्यूट बोला है, सॉरी सॉल्वेंट बोला है, ए, ए सोल्यूट है, बी सॉल्वेंट है, इसके बीच में भी कोई ना कोई फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम करेगा ही करेगा, है ना, कोई ना कोई फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम करेगा। तुम इसको सॉल्यूट और सॉल्वेंट मत मानो, तुम सिंपल देखो इसको, बस ये एक लिक्विड है, ये एक लिक्विड है, और तुम क्या कर रहे हो, ए लिक्विड और बी लिक्विड की बात कर रहे हो और दोनों को मिक्सअप कर रहे हो। बस तुम सिंपल ये देखो, तुम यहाँ वो मत देखो, कोई वो लॉजिक मत लगाओ। तो ए और ए के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम कर रहा है और बी और बी के बीच में भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम कर रहा है, बी और बी मॉलिक्यूल्स, ये बी और बी मॉलिक्यूल्स, ए और ए मॉलिक्यूल्स के बीच में ये ठीक है काम करता है। और ऊपर से यहाँ पर आपको पता है कि ए और बी आ गया, तो और ए और बी के बीच में भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम करेगा करेगा ए मॉलिक्यूल और बी मॉलिक्यूल्स के बीच में। तो मैंने तीन कंटेनर लिए, एक कंटेनर में मैंने ए लिक्विड भर दिया, उनके बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम कर रहा है वो बिटवीन ए टू ए कर रहा है, A molecule to A molecule. जो मैंने सेकंड कंटेनर, कंटेनर फिलअप किया वो बी टू बी काम कर रहा है, और 3rd कंटेनर में ए से बी यानी ए मॉलिक्यूल और बी मॉलिक्यूल्स के बीच में भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम कर रहा है, और इसके बीच में ए, ए भी हो सकता है और बी बी भी हो सकता है और ए बी भी हो सकता है, तीनों हो सकते हैं इस वाले में। अब हुआ क्या, जब मैंने कैलकुलेट किया फोर्स ऑफ अट्रैक्शन की वैल्यू ए और बी, ए के बीच में, बी और बी के बीच में, और, और किसके बीच में, ए और बी के बीच में, ये सारी वैल्यू सेम आई बच्चों, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन की वैल्यू सेम आई है, कोई भी चेंज नहीं है इसके बीच में, कोई भी चेंज देखने को नहीं मिला। समझ आइए बच्चों बात? तो सेम ये फोर्थ पॉइंट बनता है इसका कि ए मॉलिक्यूल ए मॉलिक्यूल के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, आकर्षण बल की मात्रा, आकर्षण बल की वैल्यू बी और बी के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम कर रहा है उसकी वैल्यू के इक्वल होता है, और ए और बी के भी इक्वल होता है। तो all are equal, all are is equal to, बराबर है सारे के सारे। समझ आइए बच्चों बात? तो ये बात, ये लॉजिक काम करता है। तो ऐसे सॉल्यूशंस आते हैं, ऐसे लिक्विड आते हैं जिनके बीच में force of attraction each and every molecule में सेम होता है। तो ये ideal solution है जहाँ वॉल्यूम में आफ्टर मिक्सिंग वॉल्यूम में कोई चेंज नहीं आएगा, आफ्टर मिक्सिंग एंथैल्पी यानी हीट में कोई चेंज नहीं आएगा, ना तो हीट रिलीज हो रही है, ना हीट एब्जॉर्ब हो रही है, ना तो हीट इवॉल्व हो रही है, ना हीट अवशोषित यानी एब्जॉर्ब हो रही है।
It must be obey Raoult law. ये राउल्ट law को फॉलो करते हैं। अब राउल्ट law को फॉलो करते हैं तो उस राउल्ट law को एक्सप्लेन करो बच्चों। ये हमने सारी बातें एक्सप्लेन कर दी, जितनी बातें मैं समझा रहा हूँ उतनी बातें आपने लिख करके आनी है। अब मैं राउल्ट law को फॉलो करवाता हूँ कि कैसे राउल्ट law फॉलो होता है। ये देखो, ये लिक्विड ए है, सारी चीज़ें मैं डायग्राम से समझा रहा हूँ, तुमने भी एग्जाम में डायग्राम में समझा करके आनी है बच्चों। तो ये ए लिक्विड है, ये बी लिक्विड है, है ना। तो आपको ये पता है कि इसका प्योर फॉर्म में इसका वेपर प्रेशर क्या होता है, जल्दी बताओ। ए लिक्विड का प्योर फॉर्म में वेपर प्रेशर क्या होगा, कमेंट सेक्शन में लिख करके बताओ जल्दी कि ए का प्योर फॉर्म में वेपर प्रेशर क्या होगा। अगर मैं बात करूं तो पी नॉट ए होगा, बच्चे कहते हैं इसका पी नॉट बी होगा, शाबाश। ठीक है, प्योर फॉर्म में क्या होगा, वेपर प्रेशर क्या होगा, पी नॉट ए और पी नॉट बी। मैंने दोनों को मिक्स कर दिया, देखते जाना बच्चों। ये इसका शुद्ध अवस्था में वाष्प दाब है P naught A P naught B. जिनको ये बात समझ में ना आई वो प्रीवियस लेक्चर देखें, ये बात सारी समझ में आ जाएगी, जहां मैंने वेपर प्रेशर के बारे में, जहां मैंने ये राउल्ट का law को एक्सप्लेन किया हुआ, राउल्ट के नियम को एक्सप्लेन किया हुआ है। चलें आगे, तो ये प्योर फॉर्म में इसका वेपर प्रेशर आ गया। अब जैसे मैं इसको मिक्सअप करूंगा, जैसे ही मैं इसको मिक्सअप करूंगा बड़े सारे कंटेनर में मैंने इसको मिक्सअप कर दिया, मैंने सारों को मिक्सअप कर दिया। अब इसमें क्या है, इसमें ए भी है और बी भी है, दोनों लिक्विड आ गए इसके अंदर, है ना, इसके अंदर दोनों लिक्विड आ गए। तो प्रेशर जो होगा वो दोनों के कारण होगा, जिसको बोला जाएगा, अगर हम जिसको बोला जाएगा P S is equal to P A plus P B, है ना। तो पहले हमें पी ए की वैल्यू निकालनी। पी का मतलब क्या है, partial pressure of A in in solution, partial pressure of B in solution. A का आंशिक वाष्प दाब और बी का आंशिक वाष्प दाब। अब मुझे पी ए की वैल्यू निकालनी है, पी ए की value, P A is equal to हमें पता है कि P naught A and its mole fraction के मल्टीपल के इक्वल होता है। अगर ये वैल्यू इक्वल आती है P A is equal to P naught dot X A, multiple करें उसके मोल फ्रैक्शन से, तो पी ए की वैल्यू आ जाती है। पी ए की वैल्यू मतलब partial pressure of A, A का आंशिक वाष्प आ जाता है। अगर ये वैल्यू आ जाती है, अगर ये वैल्यू बराबर आ जाती है, ये वाली वैल्यू बराबर आ जाती है, इसका मतलब, इसका मतलब बच्चों बताओ, ये राउल्ट law को फॉलो कर रहा है, है ना, ये राउल्ट law को फॉलो कर रहा है। ये अगर स्टेटमेंट आ जाती है आफ्टर मिक्सिंग, अगर इसको मिश्रित करने के बाद, दोनों द्रवों को मिश्रित करने के बाद अगर ये वैल्यू हमें मिल जाती है, इसका मतलब राउल्ट law को फॉलो करता है। अगर सेकंड बात करें, सेकंड बात करें बच्चों, अगर हम सेकंड बात करें तो पीबी कैसे निकालेंगे? PB is equal to pure form में वेपर प्रेशर और इस स्मॉल फ्रैक्शन का मल्टीपल करें तो ये इसका partial pressure of B calculate हो जाता है, आ जाता है। अगर वो इजिकल आता है, इसके बराबर आता है, इसका मतलब वो राउल्ट law को फॉलो करता है। मतलब सारी चीज़ें राउल्ट के अकॉर्डिंग हो रही है तो वो राउल्ट law को फॉलो करता है, इसका मतलब वो ideal solution है। अगर हम ओवरऑल उसका प्रेशर निकालें, प्रेशर ऑफ solution निकालें तो क्या आएगा? प्रेशर ऑफ solution को काउंट करें तो क्या आएगा बच्चों निकल के? P naught A pure form में pressure its small fraction plus plus P naught B dot X B. ये सारी बातें जो मैं लिख रहा हूँ, सारी बातें आपको एग्जाम में लिख करके आनी है। इसका मतलब P A plus P B ये वेपर प्रेशर आ जाएगा। अगर ये चीज़ें सारी निकल के आती हैं, सारी चीज़ें इजिकल आ रही हैं, देखो इजिकल बराबर बराबर, अगर ये इक्वल आ रही हैं इसका मतलब राउल्ट law को फॉलो कर रहे हैं। अगर ये इक्वल नहीं आ रही है तो ये राउल्ट law को फॉलो नहीं कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये आदर्श विलयन भी नहीं है। अगर ये इक्वल नहीं आती हैं वैल्यू बच्चों, अगर ये वैल्यू इक्वल नहीं आती हैं इसका मतलब ये राउल्ट के law को फॉलो नहीं करते हैं और ये ideal solution, solution की कैटेगरी में नहीं आएँगे। तो सारी स्टेटमेंट मैंने तुम्हें समझा दी, तो सारी स्टेटमेंट जो मैंने समझाई है ना, वो सारी डिपेंड कर रही है फोर्स ऑफ अट्रैक्शन पे। सिंपल सी बात है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन पे, आकर्षण बल पे डिपेंड कर रही है। तो सभी के सभी आकर्षण बल सेम है। बच्चों एक बात समझ में आई, ideal वैसे होता नहीं कुछ भी, बहुत रेयर चांस होते हैं ideal होने के लिए, बहुत ideal कंडीशंस भी लगानी पड़ती है। अगर हम एग्जाम्पल की बात करें तो तुम एग्जाम्पल नोट कर लो बच्चों, एग्जाम्पल नोट कर लो, बाकी मैं तुम्हें करवाऊंगा, तुम्हें लिखवाऊंगा भी एग्जाम्पल सारे, फिर भी तुम नोट कर लो। एग्जाम्पल जो है इसका बेंजीन, तुम वहाँ पर जो मैंने एग्जाम्पल समझाए तो तुम वैसे भी समझा सकते हो, बेंजीन एंड टोलुइन, टोलुइन इनके बीच में कोई भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम नहीं करता। और कहाँ फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम करता है तो मैं विद लॉजिक समझाऊंगा, आज नहीं, आज सिर्फ अपने थ्योरी पढ़ेंगे। ये बेंजीन और ये न्यूट्रल होते हैं दोनों दोनों टोलुइन, इनके बीच में कोई भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम नहीं करता। बेंजीन का बेंजीन के साथ कोई काम नहीं करता, टोलुइन का टोलुइन के साथ नहीं करता, बेंजीन का टोलुइन के साथ भी नहीं करता। इसको ए और बी मान लो, तो बेंजीन एंड टोलुइन इसका एग्जाम्पल है। अगर मैं बेंजीन की स्ट्रक्चर बनाऊँ तो आपको पता ही है कैसे होती है, बेंजीन की स्ट्रक्चर ऐसी होती है। अगर मैं बनाऊँ टोलुइन की स्ट्रक्चर कैसी होती है तो, तो आपने एग्जाम में टोलुइन की स्ट्रक्चर भी बना देना। It is the example of methyl benzene बोलते हैं इसको। ये दोनों का जो मिक्सचर होता है it is the example of ideal solution, benzene and toluene. The first example हमारा कंप्लीट हुआ, इसको बच्चों नोट कर लो। चलें आगे, सेकंड, सेकंड एग्जाम्पल क्या है आगे बच्चों, तुम, तुम्हें मैं थ्योरी करवाने वाला हूँ, क्लास से जाना मत। एन हेक्सेन and N heptane. देखो N N N heptane hexane, ऐसे याद हो जाएगा। N heptane, it is the example of ideal solution, ठीक है, याद कर लो इसको बच्चों। सेकंड एग्जांपल है, सेकंड 3rd वन एग्जांपल है bromo ethane and iodo ethane, bromo ethane and iodo ethane, iodo ethane, ये बच्चों नोट कर लो, आइडोएथेन, ब्रोमोएथेन एंड आइडोएथेन। अगर फोर्थ एग्जांपल की बात करें अपने, तो फोर्थ एग्जांपल निकल के आता है क्लोरोबेंजीन एंड ब्रोमोबेंजीन। मतलब पहले अगर इसके ऊपर लगाएं तो क्लोरो एंड ब्रोमोबेंजीन, ठीक है, ये हमारा एग्जाम्पल बैठता है, क्लोरोबेंजीन एंड ब्रोमोबेंजीन। ये एग्जाम्पल नोट कर लो। कुछ एग्जाम्पल आपको कल और करवाऊंगा। आज मैं सिंपल आपको मैंने बेसिक जानकारी दी है, बेसिक इन्फॉर्मेशन दी है, सारी चीज़ें आपने लिख करके आनी जो मैंने करवा रहा हूँ, पॉइंट टू पॉइंट बार करवा रहा हूँ। हो सकता है मे बी आपको पूरी बातें बुक्स में ना मिले। बच्चों कमेंट सेक्शन में लिख कर बताओ सारी बातें अब तक समझ में आई, सारी बातें अब तक समझ में आई, जल्दी बोलो, चलें आगे, फटाफट कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ सारी बातें समझ में आई बच्चों। चलो बच्चों अब मैं सिंपल सी बात करने जा रहा हूँ, आगे मैं तुम्हें करवा रहा हूँ थ्योरी इसकी, कि हमें इसकी थ्योरी कैसे लिख के आनी है। हमने ये बात को समझा। एक बात और बच्चों, जब नॉन ideal solution आएगा अपने, तब मैं तुम्हें और इसको इलेबोरेट कर दूंगा और डीप में इसको इलेबोरेट कर दूंगा एट मॉलिक्यूल लेवल पर, कि मॉलिक्यूल, मॉलिक्यूल, मॉलिक्यूल कैसे काम करते हैं, कि मॉलिक्यूल के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कैसे काम कर रहा है, किसका ज़्यादा है किसका कम है, क्यों कम है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्यों ज़्यादा है इसका, क्यों, क्या रीज़न है। लेकिन ideal solution में कोई भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम नहीं करता है आपस में, क्योंकि जैसा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है ए ए के बीच में, वैसा बी बी के बीच में, वैसा ही ए के बीच में काम करता है। बस सिंपल, तीनों के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इक्वल रहते हैं, कोई भी चेंज नहीं आता after mixing and before mixing, ठीक है, आफ्टर मिक्सिंग बिफोर मिक्सिंग कोई चेंज नहीं आता। अब हम बात करते हैं बच्चों थ्योरी कैसे लिखनी है एग्जाम में। हमने बात समझ ली है, वो सारी बातें तुमने जो मैंने समझाई हैं वो एज इट इज़ एग्जाम में लिख करके आनी है, क्योंकि ये क्वेश्चन 5 मार्क्स का आता होता है एग्जाम में। Ideal and non ideal solution, आदर्श विलयन और अनादर्श विलयन, the binary liquid liquid solution may be classified in two types. द्विआधारी तरल तरल विलयन को दो प्रकार से वर्गीकृत किया गया है, ideal solution and non ideal solution, आदर्श विलयन और अनादर्श विलयन। चलें आगे। अब what is ideal solution and define करें। An ideal solution may be defined as the solution which obey Raoult law over the entire range of concentration. Her range पे, कंसंट्रेशन की हर रेंज पे वो काम करता है राउल्ट law. चाहे आप उसको एक लीटर, एक लीटर कर दो, उसको एक लीटर कर दो, जितनी मर्जी कंसंट्रेशन चेंज कर दो, सोल्यूट की सोल्यूट कम डाल दो, ज़्यादा डाल दो, कोई इससे फर्क नहीं पड़ता।
Entire range of concentration Raoult law को फॉलो करता है। और राउल्ट law को फॉलो कैसे करता है मैं तुम्हें समझा चुका हूं बच्चों। आदर्श विलयन वे विलयन जो सांद्रता और ताप की हर स्थिति में राउल्ट के नियम की पालना करते हैं। सांद्रता की हर स्थिति पर, ताप की हर स्थिति पर, जो मर्जी तापमान हो, जो मर्जी सांद्रता हो, उसने राउल्ट law को फॉलो करना ही करना है। अगर वो फॉलो करता है, if follow the Raoult law each and every condition, ये वाली जो कंडीशन लगाई है मैंने, entire range of the concentration and temperature, तब उसको आदर्श विलयन कहते हैं। चलिए आगे, ये डेफिनेशन होगी। अब ideal solution के पॉइंट्स के बारे में पढ़ते हैं, अपनी इसकी स्टेटमेंट्स के बारे में देखते हैं कि ideal ने solution के बारे में हमें क्या-क्या इंफॉर्मेशन मिली। Suppose a solution it made up two components, एक solution है जो टू कंपोनेंट से मिलकर बना हुआ है, टू लिक्विड से मिलकर बना हुआ है, element A and element B. If a solution satisfy all the following conditions, अगर जो, जो मैं आगे करवाने जा रहा हूं वो सारी कंडीशंस को फॉलो करता है, तब वो such a and such a solution is an ideal solution, उसको ideal solution कहा जाएगा अगर ये कंडीशंस को फॉलो करता है। वो क्या कंडीशंस है वो मैं आगे बताने जा रहा हूँ आपको। माना कोई विलयन है, दो अवयवों से मिलकर बना है, अवयव ए तथा अवयव बी। यदि कोई विलयन निम्न सभी शर्तों को पूर्ण करता है तो ऐसा विलयन आदर्श विलयन कहलाता है। ऐसी कौन-कौन सी शर्तें हैं देखते हैं। पहली शर्त जो आने जा रही है बच्चों स्क्रीन पे, the solution should follow the rule of Raoult law which as following example following conditions should be fulfilled. According to Raoult law the partial vapor pressure, according to Raoult law सुनते जाना, ये मैं चीजें करवा चुका हूँ। According to Raoult law the vapor pressure of two components of the solution may be given as, अगर मैं निकालूं टू कंपोनेंट, ए कंपोनेंट का निकालूं vapor pressure according to Raoult law, it P A naught dot X A, मतलब उसकी प्योर फॉर्म में वेपर प्रेशर और उसकी मोल फ्रैक्शन के क्या होता है, मल्टीपल अगर करें तो पी ए की वैल्यू जाती है, यानी पार्शियल प्रेशर ऑफ ए आ जाता है, यानी ए का आंशिक वाष्प दाब आ जाता है। अगर उसकी शुद्ध अवस्था में वाष्प दाब की मोल भिन्न से अगर गुना कर दें तो हमें क्या मिल जाता है, उसका आंशिक वाष्प दाब मिल जाता है। इसी तरीके से अगर बी कंपोनेंट की बात करूं तो बी कंपोनेंट का कैसे निकालते हैं, P naught B into X B, उसकी प्योर फॉर्म में vapour pressure and, and multiple its mole fraction. शुद्ध अवस्था में उसके वाष्प दाब के यदि हम उसकी मोल भिन्न के गुना कर दें तो हमें बी का आंशिक वाष्प दाब यानी पार्शियल प्रेशर ऑफ बी मिल जाएगा। ये बात मैं समझा चुका हूं, तुम्हें ऐसे लिख करके आनी है, ठीक है। चलिए आगे, अगर मुझे टोटल निकालना हो तो टोटल कैसे निकालूंगा, P is equal to P A plus B B, और पी ए की वैल्यू क्या आई थी, P A naught dot X A plus P B naught into X B. तो ये अकॉर्डिंग टू राउल्ट law ये हम pressure of solution, total of total solution का वेपर प्रेशर हम काउंट कर सकते हैं, कुल वाष्प दाब निकाल सकते हैं इस तरीके से। ये बात हमें राउल्ट ने सिखाई थी। अगर ये चीज़ राउल्ट की बात ही वहाँ फॉलो होती है सॉल्यूशंस पे, लिक्विड्स पे, तब जाकर के वो ideal solution की कैटेगरी में आएगा।
ये कंडीशन पूरी, ये कंडीशन फुलफिल होनी जरूरी है बच्चों। चले आगे, ये मैंने hindi में किया हुआ, hindi में आप इसको स्क्रीनशॉट ले लो कि इस विलयन में राउल्ट का नियम का अनुसरण करना चाहिए जो निम्न प्रकार है, अर्थात निम्न शर्तें पूर्ण करनी चाहिए। राउल्ट के नियम के अनुसार विलयन के दो घटकों का आंशिक दबाव, आंशिक दाब निम्नानुसार लिखा जा सकता है। ऐसे लिख लो, ऐसे लिख लो, ये मैं तुम्हें ये बात समझा चुका हूँ कि ये कैसे आता है। चलो बच्चों नोट कर लो ये बात। राउल्ट के नियम के अनुसार विलयन के दो घटकों का आंशिक दाब निम्नानुसार किया जा सकता है। इसको नोट कर लो बच्चों, मैं तुम्हें इसको इलेबोरेट कर चुका हूँ, ये hindi medium में है, आपको सिर्फ नोट करना है। चले आगे, चलो अब आती है सेकंड पॉइंट। सेकंड स्टेटमेंट क्या है? Such solutions are formed by mixing of two component which are identical in molecular size. उसकी मॉलिक्यूलर साइज में कोई भी फर्क नहीं आना चाहिए जब उसको हम मिक्सअप करते हैं। ए कंपोनेंट को बी कंपोनेंट के साथ जब मिक्सअप करते हैं, ए घटक को बी घटक के साथ जब मिलाते हैं, तो उसके साइज पर कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए, स्ट्रक्चर पे कोई फर्क, फर्क नहीं पड़ना चाहिए। Structure and have almost identical intermolecular forces, और उसके मॉलिक्यूलर फोर्सेस आइडेंटिकल बने रहने चाहिए, यानी सेम बने रहने चाहिए, यानी उनके बीच में काम करने वाले फोर्स ऑफ अट्रैक्शन फोर्स, उसका मॉलिक्यूलर साइज और उसकी स्ट्रक्चर में कोई फर्क नहीं पड़ता। Doesn't change after mixing. Mixing करने के दौरान कुछ भी परिवर्तन नहीं आता, ना तो उसकी संरचना में परिवर्तन आता, ना उसकी इंट्रामोलिकुलर फोर्सेस में कोई चेंज आता, और ना ही उसकी, ना ही उसकी मॉलिक्यूलर साइज पे कोई फर्क आता। समझ में बच्चों, बात समझ में आई आपको? तो इस तरह के विलयन दो घटकों को मिला के बनते हैं, घटक जो आणविक आकार में समान रहते हैं, संरचना में समान रहते हैं, लगभग समान अंतरा आणविक आकर्षण बल काम करते हैं, तो कोई भी फर्क नहीं पड़ता। अंतरा बोला है मैंने, इंटरमॉलिक्यूलर, इंट्रा नहीं है, intermolecular, between two different different molecules के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम करता है उसको बोलते हैं इंटरमॉलिक्यूलर, अंतरा आणविक। ये सारी चीजें सेम रहेंगी, ऑल आर सेम, तब जाकर के वो ideal solution की कैटेगरी में आएगा। The molecular interaction between the component A B and attractions are the same magnitude as intermolecular forces interreactions in pure component A A and B B. बच्चों वही बात सम-, जो मैंने समझा के आया हूँ बच्चों, उसको थ्योरी लिख रहा हूँ मैं कि जो इंट्रामोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ए और बी के बीच में काम करेगा आफ्टर मिक्सिंग, वही फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ए और ए के बीच में, वही बी और बी के बीच में अट्रैक्शंस काम करेंगे जो उसकी प्योर फॉर्म में थे, जो उसकी प्योर फॉर्म में थे। तो अट्रैक्शन फोर्स में कोई भी चेंज नहीं आएगा, आकर्षण बलों में कोई भी परिवर्तन नहीं आएगा। अवयवों के कणों के मध्य पाया जाने वाला आकर्षण बल विलयन के कणों के मध्य पाए जाने वाले आकर्षण बल के समान होता है, अर्थात ए ए और बी बी के मध्य आकर्षण का बल ए और बी के मध्य पाए जाने वाले आकर्षण बल के समान ही रहता है। अगर समान नहीं रहता तो वो आदर्श विलयन नहीं है, अगर समान रहता है तो वो आदर्श विलयन है बच्चों।
है ना, समझ में बच्चों बात। एग्जाम्पल ये रहा C C L four and C S I C L four, यानी carbon tetrachloride and silicon car silicon tetrachloride. ये दोनों एग्जाम्पल जो हैं द बेस्ट एग्जाम्पल है ideal solution के। इन दोनों को मिक्सअप करो, आफ्टर मिक्सिंग कोई भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन में चेंज नहीं आएगा, चाहे वो C C L, C C L four के बीच में, S I C L four, S I C L four के बीच में और सी सी एल फोर और S I C L four के बीच में सभी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन सारे के सारे आकर्षण बल सेम रहेंगे। ये एग्जाम्पल आ गया, इसको पांचवा एग्जाम्पल मान करके नोट कर लेना बच्चों। चार एग्जाम्पल मैं करवा चुका हूँ पहले, ये पांचवा एग्जाम्पल हो गया आपका। वॉल्यूम चेंज ऑन मिक्सिंग जीरो मैंने करवा चुका हूं। In ideal solutions the volume of the solution is the sum of volumes component before mixing, there is no change in volume on mixing, delta V mixing is zero. मतलब जब आप दो कंपोनेंट को मिक्सअप करेंगे तो वॉल्यूम में कोई चेंज नहीं आएगा। कैसे चेंज नहीं आएगा मैं आपको समझा चुका हूँ पीछे, आपको थ्योरी लिखनी सिर्फ। अवयव ए तथा अवयव बी के आयतन का योग इन दोनों से मिलकर बने विलयन के आयतन के बराबर होना चाहिए। अवयवों के आयतन में तथा विलयन के आयतन में कोई परिवर्तन नहीं आता है। ये बात नोट करना, delta V mixing is zero, after mixing कुछ भी चेंज नहीं आता, चाहे ए का वॉल्यूम है चाहे बी का वॉल्यूम है, दोनों को सम कर लो और दोनों का सम जब इसको आपने मिक्सअप करते हैं तो, तो उसका दोनों का सम सेम रहता है, दोनों का जोड़ सेम रहता है। ये मैं समझा चुका हूँ आपको, सिर्फ थ्योरी बता रहा हूँ कैसे लिखनी है, इलेबोरेट कर रहा हूँ उसको। अब आती है बात हीट चेंज ऑन, अब बात आती है हीट चेंज के बारे में, करते हैं बात। Heat change on mixing is zero since there no change in magnitude of the attraction force in the two components present. ये कहता है कि उसकी मैग्नीट्यूड मतलब होता है मात्रा, उसके जो बीच में between two force of attraction काम कर रहे हैं ना, उसमें कोई चेंज नहीं आता, कोई चेंज आएगा नहीं, तो ना तो हीट एब्जॉर्ब होगी ना हीट इवॉल्व होगी। The heat change on mixing is zero, delta H mixing is such solution must be zero, होना चाहिए जीरो। अगर जीरो नहीं आता इसका मतलब हीट एब्जॉर्ब हो रही है, अगर जीरो नहीं आता तो हीट इवॉल्व हो रही, निकल रही है, है ना। तो delta H mixing is zero. विलयन बनाने के लिए जब दोनों अवयवों को मिलाया जाता है तो एंथैल्पी में कोई परिवर्तन नहीं होता, अर्थात अवयवों को मिलाने पर इस क्रिया में ऊष्मा का न तो उत्सर्जन होता है न ही अवशोषण होता है, है ना। ना ही तो उत्सर्जन होता है और ना ही अवशोषण होता है, कुछ भी नहीं होता। ये delta H mixing is zero लिख कर क्या ना एग्जाम में, ये वाली बात बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वाली बात। चलें आगे, ये हमारा ideal solution कंप्लीट हुआ। आज हम इतना ही पढ़ेंगे ideal solution, बस इसको थोड़ा सा समअप कर लें। पहला पॉइंट क्या लिखेंगे बच्चों, जल्दी बताओ। ideal सॉल्यूशंस के लिए 1st पॉइंट क्या लिखें बताओ कमेंट सेक्शन में लिख करके। Sir it's follow it's follow या ओबे राउल्ट law, ये राउल्ट law को फॉलो करता है।
सेकंड बात sir, delta H mixing during mixing कोई भी एंथैल्पी में चेंज नहीं आता। Third point, third point delta V mixing is zero, volume में कोई चेंज नहीं आता। और पॉइंट्स मैं सारे तुम्हें इलेबोरेट कर चुका हूँ, इतनी थ्योरी मैंने आपको बना करके दी है बच्चों, आपको कोई भी बुक उठाने की जरूरत नहीं है, आप इससे पढ़ो, आपके नंबर बहुत अच्छे आएंगे। मैंने बहुत बढ़िया तरीके से इसको इलेबोरेट करने की hindi medium और english medium में कोशिश की है, मेन मेन पॉइंट समझाने की कोशिश की है, इससे बाहर आपको नहीं पढ़ना है बच्चों। बस एक ग्राफ आएंगे, मैंने आपको राउल्ट law का ग्राफ करवाना है, मैंने आपको ideal solution का ग्राफ करवाना है, मैंने आपको non ideal solution समझाते हुए उसका ग्राफ कराना है, उसके उसके ग्राफिकल मेथड के लिए वीडियो अलग से बनाऊंगा। अब कल अपने पढ़ेंगे non ideal solution. Next class आपकी होगी वेडनेसडे को, टाइमिंग सेम रहेगी। Non ideal solution अपने करेंगे, डिस्कस करेंगे। Non ideal solution discuss करते ही ideal और non ideal टॉपिक आपका कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, चलें बच्चों आगे। Thank you बच्चों, मिलते हैं फिर। शाबाश बच्चों, समझ में आया? जल्दी बताओ कमेंट सेक्शन में। सारी बातें आपको समझ में आ गई आज? ये सारी बातें याद करो, नोट्स बनाओ। पहले आपको एक बात ध्यान रखना, जब भी आप टॉपिक को मेरी वीडियो देखो या अपना लेक्चर अटेंड करो तो सबसे पहले आपने सिर्फ सुनना है, आपने नोट्स नहीं बनाने। नोट्स आप बाद में बनाना बच्चों। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें करवा रहा हूँ आपको। ये अपना ideal solution अपना कंप्लीट हुआ। मिलते हैं बच्चों, thank you बच्चों, बाय बच्चों।